अस्सलाम आज हम यूनिट टू का फर्स्ट लेसन करेंगे My Family and I. तो ये पहला पैराग्राफ है, हम पहले इसकी ट्रांसलेशन कर लेते हैं। My name is Saad, I am a Pakistani. My मेरा, नेम नाम को कहते हैं, इज है, साद, आई मैं हूँ पाकिस्तानी। मेरा नाम साद है और मैं एक पाकिस्तानी हूँ। I am six year old. I मैं पढ़ चुके हैं हम, हूँ भी पढ़ चुके हैं, छः को सिक्स कहते हैं, ईयर साल और बड़ा, मैं छः साल मेरी उम्र है या मैं छः साल का हूँ। फिर है I live with my parents, grandparents, two brothers and a sister. Live कहते हैं रहना, विद साथ, पेरेंट्स वालदैन को कहते हैं, ग्रैंड पेरेंट्स दादा दादी या नाना नानी, और टू दो, ब्रदर्स भाई और एंड सिस्टर बहन, यानी मैं अपने वालदैन, दादा दादी, दो भाई और एक बहन के साथ रहता हूँ। I go to school in the morning. I eat my lunch during the break after washing my hands with soap and water. Go कहते हैं जाना, स्कूल को स्कूल ही कहते हैं उर्दू में भी, मॉर्निंग सुबह, ईट खाना, लंच दोपहर के खाने को कहते हैं, ड्यूरिंग दौरान, ब्रेक वक्फा, आफ्टर बाद, वॉशिंग धोना, हैंड्स हाथ और सोप साबुन और वाटर पानी। यानी मैं सुबह स्कूल जाता हूँ और फिर मैं दोपहर वक्फे के दौरान खाना खाता हूँ और खाने से पहले अपने हाथ साबुन और पानी से धोता हूँ। I come back home at one o'clock. First I do my homework, then I play with my brothers and sister in the evening. Come वापस आना, बैक वापस आना, वन ओ क्लॉक एक बजे, फर्स्ट पहले, डू करना, होमवर्क घर का काम, देन तब, प्ले खेलना और इवनिंग शाम को। यानी मैं घर वापस आने के बाद एक बजे घर वापस आता हूँ, फिर घर का काम करता हूँ जो स्कूल में मुझे मिलता है, और फिर मैं शाम को खेलता हूँ। तो अच्छे बच्चे जो होते हैं वो पहले काम करते हैं फिर बाद में खेलते हैं। I have many toys to play with. Mostly I love to play with my toy train. Many बहुत ज़्यादा, टॉयज खिलौने, लव मोहब्बत करना या अच्छा लगना, मोस्टली ज़्यादातर, ट्रेन। मेरे पास बहुत सारे खिलौने हैं लेकिन मुझे ज़्यादातर अपनी टॉय ट्रेन से खेलना अच्छा लगता।
I love to have dinner with my family. Every night my mother tells me a bedtime story, then I go to sleep. तो हैव का मतलब होता है करना या रखना, डिनर रात के खाने को कहते हैं। एवरी हर यानी हर रात को, मदर माँ को कहते हैं। टेल्स सुनाना, बेड टाइम बिस्तर पर, स्टोरी कहानी, गो टू जाना, स्लीप यानी मैं हर रात को खाना खाता हूँ अपनी ख़ानदान के साथ और फिर हर रोज़ हर रात मेरी अम्मी जो है मुझे कहानी सुनाती हैं और फिर मैं सोता हूँ। तो ये थी ट्रांसलेशन। उम्मीद है आपको अच्छी लगी होगी। आप इसका एक एक मानी इंग्लिश अल्फाज के साथ याद करें और पहले काम फिर खेल। उम्मीद है आपको सबक पसंद आया होगा। इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक और शेयर करें।